मोटापा से जीवन भर के लिए छुटकारा पाए, इस आयुर्वेदिक फार्मूला का पालन करें। हमें खाने के डेढ़ घंटे बाद पानी पीना है। ये याद रखें कि डेढ़ घंटे बाद ही पानी पीना है, लेकिन पानी कैसे पीना है ये बहुत महत्व की बात है। आप अभी सामान्य रूप से पानी कैसे पीते हैं? एक गिलास पानी भरा, मुंह में लगाया, गट गट गट, एक बार में ही पी लिया, गिलास एक बार में ही खत्म। कुछ लोग मुंह खोल लेते हैं और खोलकर ऊपर से गिराते हैं और पानी लगातार गटकते जाते हैं। ये दोनों तरीके बहुत गलत है। अगर आप घट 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 लगातार पानी पी रहे हैं तो आपके शरीर में तीन रोग तो जरूर आने वाले हैं। पहला अपेंडिसिटिस, दूसरा हर्निया, आंतों का उतरना, और तीसरा हाइड्रोसील। ये हर्निया सबसे ज्यादा उन्हीं लोगों को आता है जो पूरा घट घट के एक बार में ही पानी पीते हैं, और जो हाइड्रोसील है ये थोड़ी उम्र के बाद आती है, विशेष रूप से ये पुरुषों में आती है। हर्निया तो माताओं में भी आ जाता है, लेकिन ये हाइड्रोसील मर्दों की बीमारी है। ये तीनों रोग उन लोगों को जरूर आते हैं जो एक साथ पूरा लोटा या गिलास पानी गटकते हैं। मतलब ये कि एक साथ गट गट पानी पीना अच्छा नहीं है। तो आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि पानी कैसे पीना है। आयुर्वेद में पानी पीने का सही तरीका वही बताया गया है जैसे आप चाय पीते हैं, जैसे आप कॉफी पीते हैं और जैसे आप गर्म दूध पीते हैं। सिप सिप करके पीना है। एक सिप लिया, फिर थोड़ी देर बाद दूसरा सिप लिया, फिर थोड़ी देर बाद तीसरा सिप लेना है। अगर आप सिप करके पानी पी रहे हैं तो मैं आपको जितने चाहे मर्जी के स्टैम्प पेपर पे लिखकर देने को तैयार हूं कि जो भी व्यक्ति जिंदगी में सिप करके पानी पिएगा, आयुर्वेद की गारंटी है कि जिंदगी में कभी भी उसको मोटापा नहीं आ सकता, कभी भी उस व्यक्ति का वजन नहीं बढ़ेगा। जितना वजन होना चाहिए, अगर पानी सिप करके पी रहे हैं तो जिंदगी भर उतना ही वजन रहेगा। आप उसका उल्टा प्रश्न पूछ सकते हैं कि अगर वजन बढ़ गया है तो तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आप सिप करके पानी पी लीजिए, छह से सात महीने में दस किलो वजन आपका घट जाएगा। ये जो मोटापा है ये धीरे धीरे आया है, एकदम नहीं आया है, इसलिए धीरे धीरे ही कम होगा। यही प्रकृति का नियम है। अगर आप इसके विपरीत जाकर वजन कम करेंगे तो एक बार तो कम हो जाएगा, लेकिन जैसे ही आप उस चीज को छोड़ डी एच दोगे, पहले से भी ज्यादा मोटापा आ जाएगा। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि पानी ऐसे पीने से वजन ज्यादा घट गया तो उसकी आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए, जितना बढ़ा हुआ है उतना ही घटेगा, घटने के बाद स्थिर हो जाएगा। आप हमेशा सिप करके ही पानी पीजिए। इसका दूसरा फायदा यह होगा कि अभी आप कल से ही देखेंगे, अगर सिप करके पानी पीने की आदत अपने डाली तो ये जो घुटने का दर्द है ये सात दिन लगातार पानी ऐसे पीने से 25% खत्म हो जाएगा।
ऐसे ही अगर एड़ी का दर्द है या जॉइंट का पेन, ये तो सात दिन में सौ परसेंट खत्म हो जाएगा। ये जो जॉइंट में पेन आपको होता है ये 25 से 30 परसेंट सात दिन में कम हो जाएगा। और सवेरे सवेरे उठते ही जिनको सर दर्द होता है, चक्कर आते हैं, ये सात दिन में तीनों ही गायब हो जाएंगे। पहला सूत्र था खाना खाने के बाद पानी नहीं पीना है, डेढ़ घंटे के बाद पीना है। और अगर कुछ पीना है तो सुबह जूस पीना है, दोपहर को लस्सी या छाछ पीनी है, रात को दूध पीना है। और दूसरा सूत्र ये है कि पानी हमेशा घूंट घूंट थोड़ा थोड़ा करके पीना है।